लोग कहते हैं ना कि दर्द क्या होता है उससे पूछो जो अपने बेटे को गंवा देता है। दर्द क्या होता है उससे पूछो जो अपना पति गंवा देता है। दर्द क्या होता है उससे पूछो जो अपना भाई गंवा देता है। मैं पहुंच चुका हूं उत्तर प्रदेश के देवरिया में। देवरिया में ये है रुद्रपुर, रुद्रपुर टणवा लोग बोलते हैं इसे। और लोग कहते हैं कि गांव के लोग की ज़िंदगी होती क्या है, लेकिन वही गांव के लोग इतिहास लिखा करते हैं, ऐसा आपने देखा है। एक सच्ची श्रद्धांजलि बता दें, लोग कहते हैं कि सच्ची श्रद्धांजलि देना बहुत आसान होता है, लेकिन तकलीफ बांटना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मैं बात कर रहा हूँ एक सपूत की जो भारत माँ की रक्षा करते करते 26-27 वर्ष की उम्र में ही शहीद हो गया। धन्य है वो माँ बाप, और गर्व भी करता हूँ। तकलीफ तो है लेकिन गर्व भी है कि एक सपूत अगर शहीद होता है भारत माँ की लाज बचाते बचाते, तो कहीं ना कहीं उस माँ बाप को भी गर्व होना चाहिए कि मैंने ऐसे वीर सपूत को पैदा किया था जो भारत माँ की आंचल में दाग लगने नहीं दिया। मैं उनसे ही जानता हूँ कि हकीकत क्या थी, कब उनको लगा कि नहीं मेरा बेटा शहीद हो गया, और शहीद होने के उपरांत उनके दिल पे गुजरा क्या, आ, उनसे जानने का मैं प्रयास करता हूँ। और कब हुआ यह घटना। इनके पिताजी हैं, क्या नाम हुआ है आपका?
शेषनाथ यादव।
शेषनाथ यादव जी हैं। शेषनाथ यादव जी आ, के अगर देखा जाए तो आज दिल पे क्या गुजर रही है इनकी अंतर की आत्मा ही बता सकती है और आत्मा बता सकती है। आ, आपके कितने पुत्र थे?
दो पुत्र थे।
आ, जो शहीद हुए हैं संतोष यादव जी, तो क्या लगता है मतलब आपके बड़े पुत्र की आयु क्या रही होगी?
आए लमसम सत्ताईस छब्बीस होगा, यही होगा।
अच्छा अच्छा, कब का भर्ती थे?
भर्ती थे पंद्रह का।
पंद्रह का भर्ती थे। आ, आज धीरे धीरे एक सप्ताह हो गया, आज के ही दिन ऐसा मतलब हुआ। हमें आने में थोड़ा सा देर हुई है लेकिन मैं पहुंचा हूं। पंजाब था, पंजाब से आया और रह नहीं गया। भैया दर्द तो मुझे भी होता है, और समझाऊं तो कैसे समझाऊं लोगों को। आ, क्या लगा जब उनकी शहीद हुए तो कैसे पता चला आपको?
हमको इसी बच्चे लोग घूमते हैं उनके मोबाइल से हमको वो लोग आए तो बताया, तो मोबाइल से ही हमको मालूम पड़ा।
हम्म हम्म मोबाइल से ही पता चला।
हाँ, बाद में सी ओ सी हम हमसे फ़ोन किए तो बताए तो आपका लड़का शहीद हो गया है, आपको अफसोस नहीं होना चाहिए, गर्व की बात है।
हम्म हम्म हम्म
हम बोला ठीक है।
तो क्या लग रहा है कि गर्व हो रहा है आपको कि मेरा सपूत शहीद हो गया है भारत माँ की लाज बचाते बचाते, तो कैसा एहसास कर रहे हैं आप?
गर्व है हमको भी और दुख भी, दोनों भी है, दोनों है।
जी जी हाँ, होता है भाई गर्व और दुख, जिसका सपूत ही नहीं रहेगा तो दर्द तो होगा, लेकिन गर्व भी है कि भारत माँ के आंचल पे दाग नहीं लगने दिया मेरा बेटा, और आज शहीद हुआ उस माँ के आंचल को बचाते बचाते। क्या लगता है कि आज यहाँ पे चुनावी मुद्दा भी बहुत काफ़ी चल रहा है?
हाँ, तो सब लोग नेता लोग आते हैं, हाल चाल पूछते हैं।
हाँ, हम्म, नेता लोग आते हैं, बड़े लीडरों में कोई आया?
हम्म, हाँ आते हैं। बड़े लीडरों में तभी फ़िलहाल में कोई नहीं आया,
शर्म आनी चाहिए यहाँ के योगी सरकार को, और जो सरकार है मैं उसी से कहूँगा, चाहे अखिलेश हो, चाहे मायावती हो, चाहे योगी जी हो, शर्म आनी चाहिए आप, आप जैसे लोगों को कि आप लोग सिर्फ रोटी सेकते हैं, आपको सभा लगाने के लिए समय है लेकिन इनके पास आने के लिए समय नहीं है। ना आप आएंगे, मैं ये भी जानता हूँ, नहीं आएंगे और ये रोने भी नहीं जाएंगे। इनको तो गर्व है, क्यों जाएंगे आपके द्वार पे, कभी नहीं जाएंगे। क्या अगर आपको लगता है कोई नेता आता है तो कहता है कि आप चलिए, तो आप कभी जाएंगे?
नहीं जाएंगे।
हैं?
मैं तो अभी और कभी बोलता हूँ हम नहीं जाऊंगा।
हाँ
जिसका हमारा आंसू पोंछना हमारे दरवाजे पर आवे, देखे कैसा आंसू गिरता है।
जी, सही कहा, सही कहा। नहीं जैसे होता है कभी आ, कभी नेता लोग कहते हैं कि चलिए मैं यहाँ अनशन करते हैं, वहाँ अनशन करते हैं, तो इस तरह क्यों?
उससे क्या होता है? अनशन से क्या होता है आप बताइए?
हम्म, जी जी
अनशन कुछ होता है? हाँ? अनशन से हमारा आंसू पोंछ देगा कोई?
जी जी जी
आंसू तो हमारे दरवाजे पर आके देखें कैसे आंसू गिरता, हमारा परिवार कैसे गम में है, हुँ?
हाँ सही कहा, हम्म, सही कहा।
हमारे बच्चे कैसे हैं, हमारा पतोहू कैसे है, ये तो आप देखिए खुद। हाँ, वहाँ से क्या देखेंगे आप?
हम्म, शादी भी हो गई थी, शादी हो गई थी, उनके बच्चे भी थे।
शादी हो गई, बच्चे
बच्चा कितने वर्ष का है? एक लड़का लड़की या फिर दोनों लड़कियां ही हैं?
दोनों लड़की हैं, हम्म।
ओहो, तो अब देख लीजिए, यही होता है अक्सर। आप देखे होंगे कि दुख उसी को मिलता है जो कभी इस तरह से है, लेकिन गर्व भी होता है उन लोगों को। अब बगल में उनकी माँ जी हैं, अब उनसे क्या कहूँ, समझ में नहीं आ रहा है। आ, मैं भी इंसान हूँ, कहीं ना कहीं दर्द तो है, और माँ जी से मिलने के बाद भी लग रहा है कि ऐसा है। माँ जी क्या कहना चाहेंगी आप?
हम नहीं कुछ कहब।
हम्म,
हमारे हिम्मत नहीं बा।
आ, नहीं बोलती हैं, आ, दर्द हो रहा है कहीं ना कहीं है, आ, इस तरह से सदमा हो गया है कि मेरा बेटा इस तरह, लेकिन गर्व होना चाहिए माता जी, आपने उस बेटे को पैदा किया था जो भारत माँ की लाज बचाते बचाते आज शहीद हो गए हैं। आपको गर्व भी होना चाहिए, फक्र है।
गर्व है उनको, कलेजा नहीं ना है, कलेजा नहीं उनको बोलने का और रोने के अलावा कुछ नहीं उनको।
जी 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 हाँ सही कह रहे हैं। एक माँ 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 ही समझ सकती है। लोग कहते हैं कि माँ का दर्द और बेटे का दर्द एक माँ बता पाएगी, दूसरा कोई नहीं बता पाएगा। अगर इनका आंचल आज धुंधला हुआ है तो किसी की आंचल को बचाते बचाते धुंधला हो गया है, नहीं तो ये ये भी माँ ने गजब का पैदा किया था कि किसी की रक्षा कर सके। सबकी माँ नहीं पैदा कर पाती है। ये कौन है?
आप उनकी बेटी हैं?
हाँ।
आ, क्या क्या नाम हुआ आपका?
मेरा जानवी यादव है।
जानवी यादव जी, अब जिस तरह से आपके पिताजी शहीद हो गए हैं आपको पता है, और शहीद होने के बाद आप पढ़ती हैं?
हम्म हम्म।
हैं? पिताजी से क्या क्या वादा किए थे कि मतलब मैं क्या क्या बनूंगी या फिर कुछ कही थी उनसे आप?
मेरे पापा चाहते थे मेरी बेटी दोनों डॉक्टर बने।
अरे वाह वाह, तो अब तो पिताजी नहीं रहे, तो सपना टूट जाएगा या फिर आप डॉक्टर बनेंगी?
हम डॉक्टर बनेंगे।
तोड़ना नहीं है बेटा, हौसला नहीं हारना है। क्यों? आप तो शहीद की बेटी हो, आए?
हम्म, मैं शहीद की बेटी हूँ।
तो हौसला नहीं हारना है ना, पढ़ना है ना, आगे चल के जो पिताजी का सपना है उसे पूरा करना है ना।
हाँ हाँ, मुझे पढ़ना है, पूरा करना है मुझे। हाँ हाँ, करेंगे।
पूरा करेंगी ना? कितने में पढ़ती हैं आप?
दो में।
दो में पढ़ती हैं अभी। आ, देख लीजिए भैया, ये उनकी बेटी हैं और जानवी जी का सब, अब उनका भी सपना था कि मेरी बेटी डॉक्टर बनेगी। आ, सबके माँ बाप का एक सपना होता है जब बच्चा पैदा करता है, इनका भी सपना रहा होगा कि मेरा बेटा जब बड़ा होगा, बड़ा होने के उपरांत इस तरह से होगा। कुछ लोग बैठे हैं, उनसे भी मैं जानना चाहता हूं कि आ, क्या स्थिति रहा, क्या माहौल रहा, ये लोग क्यों पहुँचे, क्या पहुँचे। क्या शुभ नाम हुआ आपका?
जी, वीर सेन सिंह यादव।
कहाँ से आए हुए हैं?
जी, यहीं पकड़ी बाजार कन्हौली हमारा घर है।
जी, आ, जिस तरह से अगर देखा जाए तो ये इस गांव में शहीद हो गए, शहीद होने के उपरांत कई सवालात उठते हैं कि शहीद हो गया, उसके लिए क्या उपलब्ध कराना चाहिए, कैसे हो, तो इसका दायित्व तो कौन निभाएगा?
और देखिए, सरकार, मौजूदा जो सरकार है तो सर्वप्रथम उसकी जिम्मेवारी बनती है कि हमारे भावनाओं को समझे और हमारे वीर सपूत के बच्चों को और उनके परिवार को एक उचित शिक्षा की व्यवस्था करे और उनके रहने और खाने पीने की व्यवस्था करें।
हम्म। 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 हम्म।
उस तरह तो, सब तो सरकारी नौकरी मिलेगी ही मिलेगी, लेकिन एक सरकार की भी जिम्मेवारी बनती है जो प्रदेश की सरकार है कि
हम्म। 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 नहीं, देखिए, देखिए नेताजी, आप जो भी हैं मैं नहीं जानता, लेकिन एक चीज़ मैं साफ सुथरा मैं बता दूंगा कि जिस तरह से आज राजनीति की गहमा-गहमी है, आप भी इस बात को जानते हैं, सभी लोग को एक सभा लगाने के लिए समय मिल जा रहा है, वहाँ पे पहुँच रहे हैं। अगर अगर यही चीज़ पहले नहीं होता, चुनाव से अगर चुनाव ना होता तो लोग कहते कोरोना है कैसे जाऊंगा, कोरोना का डर दिखाते कि कोरोना में हम नहीं पहुँचते।
कैसे?
लेकिन सभा भी आप भी जानते हैं, इस बात से अवगत हैं कि यहाँ पे कोरोना नाम का कोई चीज़ नहीं है, क्योंकि चुनाव चल रहा है। तो इसमें जब क्या आप कहना चाहेंगे?
देखिए, यहाँ वीर सपूत शहीद हुआ है, इनके सामने राजनीतिक मुद्दे होने ही नहीं चाहिए।
हम्म। हम्म।
हमारा ये है कि हम जिस देश में हैं, हमारी जिम्मेवारी बनती है, जिस तरह आप पंजाब से इस देश में आकर के आ एक देश के कोने में एकदम सबसे पीछे जो है, इस कोने में आकर के आपने जो है एक वीर सपूत को जो है नमन किया है, तो ये भावना हमारे हर नागरिक को होना चाहिए, हमारे देश के हर नागरिक को, चाहे वो नेता हो, चाहे वो अधिकारी हो, चाहे किसान हो, चाहे जो भी हो, उसको इस तरह की ही भावना को पैदा करना चाहिए और आपसे ही सीखना चाहिए कि मैं पंजाब के कोने से मैं निकल करके आकर।
हम्म। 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 जी। सर मानी चाहिए और उनको भी सद्बुद्धि की मैं कामना करता हूँ। ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा। आइए भी आइए तो थोड़ा सा आ, आ, सर मानी चाहिए कि इस तरह से है और क्या बताया जाए कि, कि कौन क्या होगा बताएं।
इस समय बताइए मायावती कहाँ है, कहाँ है राहुल गांधी, कहाँ है? हाँ आप हमको बताइए।
सही कह रहे हैं।
और बड़े बड़े नेता कहाँ हैं?
नहीं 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 आएंगे, नहीं आएंगे।
हाँ
आज देख लीजिए चुनावी चर्चा चल रहा है।
आज बताइए, अखिलेश आश्वासन दे रहे हैं और जोगी आश्वासन देते हैं, और पार्टियां कहाँ हैं?
हम्म
हाँ बताइए हमको,
नहीं नहीं सही कह रहे हैं, समझ सकते हैं आप देख।
कौन आंसू हमारा पोछ, कल के लिए उनको अगर जरूरत है तो आंसू पोछने आते हैं, बाकी टाइम तो नहीं ना।
हम्म सही कहा, सही कह
मायावती कहाँ है? सब बोलता है सबका है, सबका, सब किधर है?
सही कह रहे हैं।
राहुल गांधी कहाँ है?
जी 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 तो देख लीजिए कोई नेता नहीं है, ना ही किसी से मतलब है, चाहे अखिलेश हो, चाहे योगी जी हो, चाहे मायावती हो, चाहे राहुल जी हो, चाहे प्रियंका जी, किसी से मतलब अब तक आप देखे होंगे कोई इनके दरवाजे पे नहीं है। बड़े बड़े वादे, बड़े बड़े इरादे लेके लोग आते हैं, लेकिन किसी की दर्द में खड़ा होने की क्षमता नहीं है, ये मैं जानता हूँ। क्या चाचा जी, ना कोई खड़ा हो पाएगा?
सही नहीं, कोई नहीं खड़ा हो पाए, कोई नहीं खड़ा हो पाए।
हाँ? चलिए मैं उनकी सद्बुद्धि की कामना करता हूं और नमन भी करता हूं ऐसे वीर सपूत को जो इस गांव में रह के, ग्रामीण अंचल में रह के भारत माँ की लाज को बचाते बचाते शहीद होता है। आप जब शहीद हो गए, आए पार्थिव शरीर लेकर आया गया, तो उस वक्त आप थे, क्या नाम हुआ आपका?
जी, हमारा नाम जितेंद्र यादव है।
अरे वाह जितेंद्र जी बताइए।
और मैंने मेरे को जैसे ही सूचना मिला, मैं गोरखपुर गया एयरफोर्स में जीडीएस से करके अपना आधार कार्ड देके कि मेरा एक दोस्त है, दोस्त मेरा शहीद हो।
जी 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 अच्छा, मतलब आपका दोस्त है।
हाँ, मेरा दोस्त, हम लोग फिजिकली एक ही साथ तैयारी करते थे।
अच्छा।
और मुझे बहुत दुख है और गर्व भी है कि मेरा एक दोस्त शहीद हुआ।
हम्म हम्म हम्म
मैंने वहाँ पे गया, उसका डेड बॉडी को भी लेके हम लोग आए इधर से।
हम्म हम्म
जैसे भी हम लोग गांव में एंट्री किए, बहुत लोग नेता ऐसे आके फोटो खिंचवाने के चक्कर में, चाहे राजनीति के चक्कर में डेड बॉडी को भी रोके।
हम्म हम्म
<clears throat> मैं बोला भाई देखो, ये कोई राजनीति मंच नहीं है, ये मेरा एक दोस्त शहीद हुआ है।
हम्म हम्म हम्म
बहुत दुख हुआ, हम लोग डेड बॉडी को लेके आए, अपना वो हुआ।
संतोष जी को आप कब से मतलब जानते हैं?
और संतोष जी को करीबन हम जैसा फिजिकली तैयारी करते हैं, हम तभी से जानते हैं, हम लोग एक साथ दौड़े थे और उन्होंने आर्मी ज्वाइन किया।
हम्म हम्म संतोष जी का क्या था, मतलब होता है ना कि उनका भाव था इस तरह से रहना, एक सोच था, एक सपना था, ऐसा कुछ होता है ना, क्या था ऐसा कुछ?
देखिए देखिए मेरा बड़ा भाई था और उनका शुरू से ही फौज में जाना है, शुरू से ही उनको फौज में जाना, वो कसम खा लेते हम जो भी नौकरी करेंगे फौज की करेंगे।
हम्म दूर से थोड़ा सा दिखाइए। हम्म हम्म अच्छा, शुरू से ही फौज।
हम्म, शुरू से ही। और फिजिकली यही बगीचा है सामने, हम लोग साथ में दौड़ते थे आर्मी ज्वाइन।
हम्म हम्म तो उनके एक छोटे भाई हैं, वो भी फौज में भी है, उनका नाम क्या है?
जी जी संत मनोज यादव।
मनोज यादव।
जी जी, दोनों भाई फौज में हैं।
मनोज यादव भी फौज में हैं। तो दोनों भाई की मतलब ये था कि दो, दोनों लोग फौज में ही जाएंगे।
हाँ हाँ।
हैं?
संतोष यादव ने बहुत मेहनत किया और फिजिकली फिजिकली उन्होंने बहुत मेहनत किया और फौज में गया और ज़्यादा उम्र भी नहीं हुआ था, आज शहीद हुए हैं।
हम्म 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 अच्छा। हम्म
मुझे बहुत गर्व की बात है कि मेरा एक दोस्त, मैं जहाँ भी जा रहा हूँ और फेसबुक के माध्यम से, चाहे फ़ोन के, चाहे इंस्टाग्राम के माध्यम से मेरे पास फ़ोन आ रहा है कि आपके दोस्त थे, क्या हो गया, कैसे हो गया।
हम्म
मैं सबको बताया कैसे ऐसी बात है।
चलिए, शहीद हुए, शहीद होने के उपरांत मैं अगर देख लिया जाए, लोग वादे इरादे तो बहुत करते हैं कि ऐसा कर देंगे, आपके बेटे के साथ, आपके दोस्त के साथ ऐसा नहीं होने देंगे, अन्याय नहीं होगा। लेकिन कल से इनके गार्जियन, इनके पिताजी, इनके भाई के, इनके माताजी के पाँव के चप्पल अगर देखा जाए तो किसी भी कार्य को चलते चलते घिस जाएंगे, फिर भी कार्य नहीं होगा। क्या लगता है कि हो पाएगा?
नहीं हो पाएगा, किसी का ये दर्द वापस नहीं आ पाएगा।
हाँ? जी नहीं, जो मुद्दा अगर देखा जाए तो जो चीज़ अगर उनको मिलनी भी चाहिए, क्या मिल पाएगी?
सबसे पहले तो ये है, चाहे कोई
हैं?
नहीं मिल पाएगी।
इसके लिए क्या करना होगा?
इसके लिए अब क्या करना होगा, जिसका पुत्र शहीद हो गया, घरों की बात है, और बाकी ये परिवार का हालत देख ही रहे हैं कैसे रो रहे हैं लोग।
हम्म हम्म आ, जिस तरह से अगर देखा जाए आपके दोस्त है तो कोई डिमांड भी है या फिर ऐसे कुछ है?
डिमांड सर कुछ नहीं है, डिमांड यही था कि हम लोग इनको शहादत को भूल नहीं सकते हैं और संतोष यादव जी हमारे लिए आजीवन जिंदा है।
हम्म हम्म हाँ, ये तो है आजीवन। जिस तरह से मैं आया रास्ता भी सही नहीं है, मैं फिर जाऊंगा, इस रास्ते को दिखाते हुए भी जाऊंगा कि रास्ता की स्थिति क्या है।
सर्वप्रथम आपके मीडिया के माध्यम से मैं यही कहना चाहूँगा कि आप सब देख ही रहे हैं, रास्ता भी देखे हैं, और सर्वप्रथम पूरी रोड इनके दरवाजे तक सही होनी चाहिए। और जितने भी बच्चे जो भर्ती हो गए हैं, चाहे हम लोग जो फिजिकली तैयारी करते हैं, उनको एक ग्राउंड।
चलिए भैया, इन, तो उनके दोस्त थे जो कि उनके साथ कुछ पल बिताए थे, उनकी यादें इनके साथ थे और इन यादों को समेटते हुए इन्होंने गर्व भी जताया है। थोड़ा सा मैं उनके पत्नी से भी मिलना चाहूँगा, तो थोड़ा सा समय है तो उनसे मिलवा दीजिए हमको। गर्व भी है इस बात का। और इनका घर है, आप देख सकते हैं, ये शहीद परिवार का घर है इस तरह से। और यहाँ पे भैया, लेकिन आने जाने के लिए अगर देखा जाए तो रास्ता नहीं है। मैं उस रास्ता को भी दिखाऊंगा। बहुत सरकार आई गई होगी बहुत, लेकिन इनको पता नहीं है शहीद वही शहीद ये अगर ना होता तो हम चैन से नींद नहीं ले सकते हैं। लेकिन आज उस शहीद के घर आने के लिए रास्ता नहीं है। शर्म आनी चाहिए ऐसे सरकार को और ऐसे नेता को और ऐसे विधायक को और यहाँ के मंत्री को, जो कि बहुत काफ़ी वादे इरादे करते हैं लेकिन कुछ कर नहीं पाते हैं। आज उनके दिल से पूछिए जिनका बेटा शहीद हो गया है, जिनका भाई शहीद हो गया है, ये स्थिति है। आप देख सकते हैं इधर अगर दिखाया जाए तो है नहीं, रास्ता तक नहीं है कि मतलब दिख।